आज हम भारत की लुभावनी सुन्दर्ता के बारे में बात करेंगे हिमालय की बर्फ से धकी चोटियों से लेकर केरल के हरे भरे परिद्रिश्य तक यह रंगीन देश आँखों के लिए एक दावत है तो बिना किसी देरी के आईए भारत के 15 सबसे लुभावने स्थानों के बारे में जानेंगे जहां आपको अपने जीवनकाल में कम से कम एक बार अवश्य जाना चाहिए इस मंत्र मुग्ध कर देने वाली यात्रा पर हमारा पहला पढ़ाव आगरा में प्रतिष्ठित ताजमहल है यह शानदार सफेद संग मरमर का मकबरा शाश्वत प्रेम का प्रमाण है और दुनिया के साथ अजूबों में से एक है जटिल नकाशी, जिल मिलाते, प्रतिबिम्बित पूल और हरे भरे बगीचे इसे भारत आने वाले किसी भी यात्री के लिए अवश्य देखने योग्य बनाते हैं शान्ती और प्राकृतिक सुंदर्ता का स्वाद लेने के लिए दारजिलिंग के चाय बागानों में जाए लुढकती पहाडियाओं, हरी भरी हरी आली और धुन्ध भरी सुभें इस क्षेत्र को फोटोग्राफरों के लिए स्वर्ग बनाती है चाय के बागानों में आराम से टहलें, ताजी बनी दारजिलिंग चाय का एक कप छखें और दूर से हिमालय के शान्दार नजारों का लुटफ उठाए अब केरल के शान्त बैक वाटर की ओर दक्षिन की ओर चले आपस में जुड़ी नहरों, नदियों और जीलों का एक नेटवर्ट केरल के बैक वाटर रोजमर्रा की जिंदगी की भाग दौड से एक शान्ति पूर्ण पलायन प्रदान करते हैं एक हाउस बोट पर चड़ें और शान्त पानी में नौकायन करें हरियाली और सुरम्य परिवेश का आनन्द लें ये वास्तव में एक अविस्मरणी अनुभव है जिसे आप मिस नहीं करना चाहेंगे भारत के उत्तरी क्षेत्र में उंचे ये राजसी पहाड देखने लायक है चाहे आप चोटियों पर चड़ने के लिए पैदल यात्री हों या प्रकृती की शान्ती का आनन्द लेना चाहते हों हिमालय एक ऐसी जगह है जहां आपको जरूर जाना चाहिए जो आपको अवाक कर देगी इसके बाद हमारे पास हलचल भरी राजधानी दिल्ली है अपने जीवन्त बाजारों से लेकर अपने एतिहासिक स्थलों तक दिल्ली संस्कृती और एतिहास का एक मिश्रण है प्रतिष्ठित लाल किला और हुमायूं का मकबरा जरूर देखें और दिल्ली के मशहूर स्ट्रीट फूड का लुट्फ उठाना न भूले यकीन मानिये आपकी स्वाद का लिकाएं आपको धन्यवाद देंगी अब चलिए राजस्थान के रहस्य मैं रेगिस्तानी परिद्रिश्य में चलते हैं थार रेगिस्तान की सुनहरी रेथ जहां तक नजर जाती है फैली हुई है जिसमें परिकथा महल, प्राचीन किले और जीवंत बाजार हैं सूर्यास्त के समय उट की सवारी करें जोधपुर और जयपुर जैसे एतिहासिक शहरों की खोज करें और इस मंत्र मुग्ध कर देने वाले क्षेत्र की सम्रिध संस्कृती और परमपराओं में डूब जाए गोवा के धूप से नहाए समुद्र तटों की यात्रा के बिना भारत की कोई भी यात्रा पूरी नहीं होगी खुद को सुनहरी रेत पर आराम करते हुए ताजा नारियल पानी पीते हुए और सूरज को रंगों के उग्र प्रदर्शन में क्षितिज के नीचे डूपते हुए देखते हुए देखें जीवंत समुद्र तट की जोपडियों का पता लगाए पानी के खेलों में अपना हाथ आजमाए और प्रसिद्ध समुद्र तट पार्टियों में से किसी एक में रात भर नाचे पहाडों पर आराम करने की चाह रखने वालों के लिए मनाली के सुरम्य हिल स्टेशन से बेहतर कोई जगह नहीं है बर्फ से ढकी चोटियों और हरी भरी घाटियों से घिरा मनाली प्रकृति प्रेमियों और रोमांच के शौकीनों के लिए स्वर्ग है घने देवदार के जंगलों में पैदल यात्रा करें, ब्यास नदी पर सफेद पानी की राफ्टिंग करें या बस आराम करें और आश्चर्य जनक द्रिश्यों का आनंद लें मनाली शांती का एक स्वर्ग है जो आपको तरोताजा और तरोताजा महसूस कराएगा हमारी सूची में अगला स्थान जैपूर का आकरशक गुलावी शहर है अपनी जीवन्त सडकों और राजसी महलों के लिए जाना जाने वाला जैपूर एक फोटोग्राफर का सपना सच होने जैसा है प्रतिष्ठित हवा महल का पता लगाएं स्थानिय बाजारों में पारम परिक हस्त शिल्प की खरीदारी करें और मुह में पानी लाने वाले राजस्थानी व्यंजनों का स्वाद लेना न भूलें जैपूर इंद्रियों के लिए एक दावत है जो आपको विस्मय में डाल देगी इसके बाद हमारे पास अमृत्सर में मंत्र मुग्ध करने वाला स्वर्ण मंदिर है सिख धर्म में सबसे पवित्र तीर्थ स्थल के रूप में जाना जाने वाला स्वर्ण मंदिर शांती और आध्यात्मिकता का स्थान है जो हर साल लाखों आगंतुकों को आकरशित करता है मंदिर के सरोवर के पवित्र जल में डुपकी लगाए सिख संगीत कारों द्वारा बजाए जाने वाले भक्ति संगीत को सुने और लंगर में भाग लेना न भूले सभी आगंतुकों के लिए परोसा जाने वाला एक निह शुल्क सामुदाइक भोजन स्वर्ण मंदिर एक ऐसी जगह है जहां आपको आध्यात्मिक रूप से पूर्ण एहसास होगा मुंबई के जीवन्त महानगर की यात्रा करने का समय आ गया है जहांकी उर्जा संक्रामक है और द्रिश्य और ध्वनियां अंतहीन रूप से मनमोहक है आपनिवेशिक युग की वास्तुकला, चहल पहल भरे बाजहार और जीवन्त स्ट्रीट फूड द्रिश्यों का अन्वेशन करें किसी प्रतिष्ठित थेटर में बॉलिवुड फिल्म देखना न भूलें हो सकता है कि आपको एक या दो सेलिब्रिटी दिख जाए अब आएए भारत की आध्यात्मिक राजधानी वारानसी की यात्रा करें पवित्र गंगा नदी के तट पर बसा यह प्राचीन शहर जीवन्त रंगों, शक्तिशाली अनुष्ठानों और गहरी आध्यात्मिक्ता का स्थान है मंत्र मुग्ध कर देने वाली गंगा आरती समारोह का गवाह बनें पवित्र नदी पर नाव की सवारी करें और मंदिरों, घाटों और चहल पहल भरे बाजारों से भरी संकरी गलियों में घूमें महाकाव्य यात्रा पृत्वी पर स्वर्ग है कश्मीर, बर्फ से ढकी चोटियां, पन्ना हरी घाटियां और क्रिस्टल क्लियर जीलें इस क्षेत्र को भारत का सच्चा रत्न बनाती है डल जील पर शिकारा की सवारी करें, गुलमर्ग के आश्चर्य जनक परिद्रिश्यों के माध्यम से ट्रैक करें और कश्मीरी लोगों के गर्म जोशी भरे आतित्य का आनंद लें हिंद महासागर के उत्तर पश्चिम में बसा, अरब सागर इतिहास, संस्कृती और प्राकृतिक सुंदर्ता का एक आकरशक मिश्रण प्रस्तुत करता है तीन बॉइंट आठ मिलियन वर्ग किमी में फैला, यह विविध अनुभवों की तलाश करने वाले यात्रियों के लिए एक आश्रय स्थल है एक लास्ट बट नॉट लीस्ट, हमारे पास मुननार की हरी भरी घाटियाओं है पश्चिमी घाट परवत श्रंखला में बसा मुननार प्रकृती प्रेमियों के लिए एक स्वर्ग है इसकी लुड़कती पहाडियाओं, चाय के बागान और धुन्ध भरे परिद्रिश्य एक शांत और मनोरम वातावरण बनाते हैं ठंडी जलवायू और ताजी हवा इसे शहर के जीवन की हलचल से दूर एक आदर्श पलायन बनाती है परिटक पैदल या घुमावदार सड़कों पर आराम से ड्राइव करके हरे भरे घाटियों का पता लगा सकते हैं हर मोड पर लुभावने नजारों का लुट्व उठा सकते हैं और ये रही वो जगहें दोस्तों भारत की सबसे खूबसूरत जगहें जो आपको अचमभित कर देंगी और आपको और देखने की इच्छा होगी तो अपना बैक पैक करें, अपना कैमरा लें और इस विविधता पूर्ण और जीवंत देश के माध्यम से एक जादूई रोमांच पर निकल पड़ें भारत अपनी प्राकृतिक सुंदरता, सम्रिध संस्कृती और गर्म जोशी भरे आतित्य से आपको मंत्र मुग्ध करने के लिए इंतजार कर रहा है आशा है कि आपको भारत की सुंदरता का आभास हो गया होगा तो देरी किस बात की अभी इसी वक्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो से आप वंचित न रहे इस वीडियो में आपको सबसे अच्छा जगह कौन सा लगा कमेंट जरूर करें फिर से मिलते हैं एक बहतरीन वीडियो के साथ जय हिंद जय भारत